अपने बयानों के लिए चर्चा में रहने वाले केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने इस बार कड़े जनसंख्या नियंत्रण कानून बनाने की वकालत की है। उन्होंने कहा कि कानून का उल्लंघन करने वालों से मतदान का अधिकार छीन लिया जाना चाहिए। गिरिराज सिंह ने IANS से कहा कि इन कानूनों को सभी पर समान रूप से लागू किया जाना चाहिए, जिसमें हिंदू, इस्लाम, ईसाई और सिख धर्म के लोग भी शामिल हैं और इतना ही नहीं, इसका उल्लंघन करने वालों को सरकारी सुविधाओं से वंचित किया जाना चाहिए।
देश का माहौल सोची समझी रणनीति के तहत भी कुछ लोग बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। भारत के लोकतंत्र को भी खतरे में डालने की कोशिश कर रहे हैं। इसलिए भारत के अंदर आज समय आ गया है एक कड़ा कानून बने जनसंख्या नियंत्रण के लिए, कॉमन सिविल कोड के लिए। जहां जहां देश के अंदर अखंड भारत को देखें तो जहां जहां देश बहुसंख्यक की आबादी गिरी, आज बांग्लादेश हो या पाकिस्तान, लोकतंत्र नहीं के बराबर है।
गिरिराज सिंह ने आगे आरोप लगाया कि कुछ लोग सोची समझी रणनीति के तहत भारत के लोकतंत्र को खतरे में डालने की कोशिश कर रहे हैं। लोकतंत्र को बचाने के लिए देश में समान नागरिकता संहिता लागू की जानी चाहिए। उन्होंने पाकिस्तान और बांग्लादेश का जिक्र करते हुए दावा किया कि जिन देशों में बहुसंख्यक वर्ग आबादी घट रही है, वहां लोकतंत्र खत्म हो गया है।
भारत के अंदर में कश्मीर को देखें, आज केरल को देखें, आज बंगाल को देखें, बिहार के पूर्वांचल को देखें, यहाँ सामाजिक समरसता टूट रहा है। ऐसी स्थिति में देश के लोकतंत्र को बचाने के लिए, देश में सामाजिक समरसता के लिए, देश में विकास के लिए एक कड़ा कानून बनाने की जरूरत है जनसंख्या नियंत्रण के लिए। जो ना माने उसकी वोटिंग राइट समाप्त कर दी जानी चाहिए, उसको सरकारी सुविधाओं से वंचित करनी चाहिए। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी पर एक समान लागू हो।